एक गाउं में एक बुढ़ा किसान रहता था, जो अपने घोडों के सहारे खेत में हल चलाता था, पर एक दिन उसका घोड़ाग ही भाग गया, पर उसी खेत के किसान उसे पूछने लगे, अब तुम कैसे हल चलाओगे? तुम्हारा किस्मत तो बहुत खराब है, किस्मत अच्छा है या बुरा, किसको पता? अगले दिन उसका घोड़ा और दो घोड़ों को साथ लेके आ गया, ये देखके गाउं के लोग बोलने लगे, अड़ी ये देखो, अब इन तीन घोड़ों से तो आप काम जल्दी कतम कर सकते हो, आपका किस्मत कितना अच्छा है? अच्छा है या बुरा है किस्मत, किसको पता? कुछ दिन बाद, बुरे खिसान का बेटा गोड़े से गिर परा और उसका टांग तूट गया, तुरंट गाउं वाले बोलने लगे, अड़ी ये क्या हो गया? ये गोड़ा तो आपके लिए बुरा किस्मत बन गया? अच्छा किस्मत या बुरा किस्मत, किसको पता है? कुछ दिन बाद, उस देश के राजा के फौजी उस गाउं के नौजवानों को फौज में शामिल करने के लिए जबरदस्ती ले गया, पर बुरे किसान का बेटा पैर तूटने के वज़े से फौज में शामिल होने से बच गया, गाउं के लोग बुरे किसान के घर के सामने एकटा हो गये और रोने लगे, फौजी हमारे बेटों को जबरदस्ती ले गये, बस तुम्हारा ही बेटा बच गया देखो, कैसे उसका तूटा हुआ टांग अच्छा किसमत ले आया, अच्छा किसमत या बुरा किसमत, किसको पता है?